खाओ पीओ आश करो ऐसा होता है हमारो विंटर का सीजन दूप थोड़ी काम होती है मौसम सारी टाइम क्लावडी रहता है काम करने का मन नहीं करता है बढ़ खाने पीने की फुल आश होती है मेरे लिए तो ये सीजन दफ फेवरेट सीजन आफ ते येर होता है खाने पीने की इतनी आश होती है अहां ठीक है लेजी पना थोड़ा सा आता है ठंडी जादा लगती है बट जो इस सीजन के मज़े आना यार वो आपको गर्मी और किसी और मौसम में नहीं मिल सकते ना पंखा चलाने की टेंशन ना ही एसी चलाने की टेंशन जहां पसरना है वहीं पसर जो जर्ष कंबल लेलो गर्मा-गर्म हो जाओ या गर्मी की वो चिप-चिप सेना निजात मिल जाती है इस विंटर के सीजन में हाँ थोड़े हाथ पर ठंडे हो जाते हैं नीले पढ़ आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं कुछ ऐसे न्यू एंड जीनियस विंटर होम हैक्स जो आपका घर इस विंटर सीजन में वांब एंड कोजी रखने वाले हैं साथ में आपका काम भी इजी करने वाले है नमस्कार दोस्तों मैं रती स्वागत करती हूं आपका होम चैनल पर जहां हम बात करते हैं घर और किचन से रिलेटेड कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स की होम हैक्स की जो हमारा रोज मर्रा का काम आसान करते हैं बढ़ते हैं आगे वीडियो में उससे पहले चैनल जरूर सब्स्राइब कीजिए कॉमेंट करके जरूर बताईए आज क इस तरीके से इनको फोल कीजिए इस तरीके से इनको फोल कीजिए इस तरीके से यह रखे होए भी अच्छे लगेंगे एक तरीका इस तरीके से आप इसको फोल कर सकते हैं दूसरा तरीका बहुत ही जादा एजी है आप इसको इस तरीके से खोल लिए और यहां पर आप तो फिर से में बता देती हूं आप जब इसको फोल कर रहे हो इस तरीके से पॉकेट बनी है और इस पॉकेट में आप दूसरी साइड इसमें लॉक कर दोगे तो यह कुछ इस तरीके से हो जाएगा कितना क्यूट लग रहे है यह देखने में भी और रखा हुआ भी बहुत होते हैं सबसे पहले आप यूज कर सकते हो इस तरीके के प्लास्टिक बैक इन में कोई होल ना हो या फिर आप यूज कर सकते हो इस तरीके के वाक्यूम बैक्स ब्लैंकेट के लिए बड़े साइस के वाक्यूम बैक्स आते हैं स्वेटर और कार्डिगन सवेरा के लिए पक जाते हैं और बहुत कम स्पेस में आपका बहुत सारा समान आ जता है ये वैक्यूम प्रेस्ट अराउंड 6-8 मॉंस अराम से आप स्टोरेज में रख सकते हो अगर इन में कोई होल नहीं होता है ये मेरे पास बड़े वाले साइस के भी है इसमें रजाईया और डबल बैट क होते हैं बड़े प्यार से आते हैं बट हाँ ये थोड़े से एकस्पेंसव होते हैं मैंने जब लिये से तब तो एकस्पेंसव थे अभी का लिंक में आपको नीचे description box में देदूगी बट इनका alternative भी है मेरे पास आप यूज कर सकते हो इस तरीके के trash bags of course garbage bags different different sizes के हाते हैं मेरे पास यहां पर small one है और इसी को हम use करने वाले है as a vacuum bag to store our winter wares today now जो मैंने अपना winter blanket fold किया था वो मैंने इस garbage bag में trash bag है this is a fresh trash bag ये used नहीं है so वो मैंने use किया है और उसमें अपना blanket डाल दिया है देखो कितने अच्छे से आ गया जबकि garbage bag जो है small size का है trash bag को lock करने के लिए मैं इस तरीके का sealant clip use करूँगी आप इसमें not भी लगा सकते हो जैसे हम gant लगा देते हैं किसी भी plastic के bag को बंद करने के लिए उस तरीके से भी आप कर सकते हो या फिर आप इस तरीके का sealant clip use कर सकते हो या फिर आपके पास कोई और जो vacuum seal clip हो वो use कर सकते हो यार अभी जो ये trash bag है ना मोटा ताजा हुआ हुआ है ना देखो गुबारी की करना बिल्कुल फूला हुआ है कि अभी मैं हात मारूंगे पटाक करके फूटेगा तो इसकी हवा निकालने के लिए मैं यूज करने वाली हूँ वाक्यूम क्लीनर जो मैं यूज कर रही हूँ इस बाइद ब्रैंड कोरियो काफी टाइम से मैं ये यूज कर रही हूँ आपने मुझे इसको क्लीनिंग में भी यूज करते हो है देखा होगा ट्रिक क्या है जस्ट आप इसकी एर सक कर लीजे इस तरीके से आप इसकी जो पाइप है लखाफे में लगाईए एक होल के थूँ और जस्ट हवा सक कर लीजे आपको जो इसकी रॉड है पूरी अंदर डालने की जुरत नहीं है जस्ट एंट्री पे कि आप इसकी रॉड मेरा वाक्यूम बैग छोटा है इसलिए मैं इसमें नॉट नहीं लगा पारी हूँ अगर आपके पास बहुत सारी इस तरीके के विंटर वेस रहते हैं तो I will suggest you to invest in these kind of vacuum bag बड़े बले नहीं पर छोटे ज़रूर ले लो बड़ते हैं अपने next home hack की तरफ जहां हम चेंज करने वाले हैं पर्दे और पर्दों को हम करने वाले हैं blackout curtains so अगर आपने share curtains लगायो है जो आप समस में यूज करते हो चेंज इक टू blackout curtains so that जो आपकी heat है वो अंदर कमरे में ही trap रहे और बाहर ना निकल और आपका camera warm and cozy रहे दूरिंग विंटर मेरे साथ mostly problem होती है कि curtains मेरे अब बार बार टेलर के पास भागना भी possible नहीं है so आप जो top size का curtain देख रहे हो यह है 8 feet का curtain यहाँ पर मैं आपके साथ इनको छोटा करने का home hack share कर रही हूँ जो की temporary है आप अपने हिसाब से कभी भी change कर सकते हो नीचे वाला curtain में उपर वाले curtain के उपर overlap कर रहे हूँ और size match क कर रहे हूँ so that जब मैं सारे curtains लगा हूँ वो एक ही size 8 feet के हूँ उपर वाला जो curtain है top size का curtain उसको हलके से pull back कर दूँगी so that नीचे वाला curtain मेरा size का disturb ना हो यहाँ पर मैं कोई stitching नहीं करने वाली हूँ कोई glue नहीं यूज करने वाली हूँ curtain को size छोटा करने के लिए मैं यूज कर रही हूँ double side tape इस tape का link नीचे description box में होगा ये tape बहुत अच्छे से curtain को hold कर लेती है जब तक आप curtain को next wash नहीं करते हो ये उसी तरीके से curtain को hold रखेगी ज्यादा heavy curtains होंगे तो ये hold नहीं कर पाएगी बट अगर आपके lightweight curtains हैं जैसे कि आप मेरे वाला देख रहे हैं उसको ये बहुत अच्छे से hold करके रखती है अभी मेरे curtains को 3 months हो गए है मेरा curtain खुला नहीं है इस तरीके से आप ये home hack यूज कर सकते हो बहुत easy home hack है quick home hack है जो क कि आपका काम बहुत easy करतेगा देखो जिन लोगों को सिलाई ही नहीं आती है उनको stapler use करने की ज़रती है इस तरीके की trick यूज करके आप अपने curtains को shorten कर सकते हो मेरे पास swing machine है मुझे hemming भी आती है still मैं ये वाली trick use करती हूँ because comfortable to use है एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि अ आपने टेप भी लगा दी है पर्दे के साथ और ये देखो ज़रा कितने easily पर्दे इसके साथ चिपक दिया है दिल ली रहा खुल भी नहीं रहा है चलो पर्दे को पेल्मेट पे लगा देते हैं and टड़ा पेल्मेट में मैंने पर्दे डाल दी है रोड में दूसरी साइड स घमार पकरलाई विकॉल पर्दा थोड भारी है तीन चार पर दे एक ही रौड पर और जहां पर रहां है जो की ठोड़े वेलविटे टेक्चर में हैं और यह ऐट को अच्छा से च्राप करके रखेंगे लाइट कलर के हैं तो थोड़ा सन भी अंदर आता रहेगा जस्ट इन जब दूप आए तो खिर्की दर्वाजे खोलने के साथ, जब दूप चली जाए तो खिर्की दर्वाजे बंद करना भी ज़रूरी है, so that जो हमारा कमरा गरम हुआ है, वो वैसे ही रहे और उसके बाद पड़े दुबारा लगा दीजिए. विंटर्स के टाइम में सबसे थंड जो चड़ती है, वो पैरो और हाथों से चड़ती है, तो पैरो का भी आप कुछ इंतिजाम कर लेते हैं, I am using दरी, इस टाइम पर आप रग्स भी यूज़ कर सकते हैं, they are your best friend, so that थंडी जमीन से हमारे पैरो पे थंड ना लगे. मैं यहाँ पर work desk के नीचे यह वाली दरी यूज़ कर रही हूँ, cotton made है, मैंने amazon से ली थी, 8 months से यूज़ कर रही हूँ, इसको राधर मैंने wash भी किया है, machine wash किया है, बहुत अच्छे से निकल के आई है, और super inexpensive थी या, यह just 400 रुपीज की थी I guess, और यह बड़ा size है, around 4x7 है, या 5x7 का size है, अच्छा size है, थोड़ी से यह shrink हो जाती है, बट फिर भी उसका size अच्छा ही रहता है, easily machine washable भी है, आप यहाँ पर देखो कितने अच्छे से wash हो रही है, और चमक के दुबारा बहार निकल आती है, because इसमें जो कपड़े लगे हो हैं, cotton के कपड़ों से यह गुथी हुई है, personally मैं अपने गर में ज्यादा heavy carpets नहीं रखती हूँ, because वो wash करने में बहुत दिक्कत देते हैं, मैं वो ही चीज रखती हूँ जो machine washable और hand washable नहीं हो, सूखने के बाद देखो दरी कितने अच्छे से आगे, कलर दुबारा निकल के आगे, साफ सुत्री होगे, मिट्टी सब निकल गई है, इवन अगर इस पर मिट्टी भी हो, आप इसको जाड सकते हो, तो इसमें से बहुत सारी मिट्टी निकलेगी है, और मैंने इसकी लोकेशन चेंज करके, वर्कडेस्क के पास रख दी है, विगोज थोड़ा थंड का मौसम आगे, और वर्कडेस्क के आसपस, मैं थोड़े से स्लिपर्स रिमूफ करके ही जाती हूँ, मुझे नंगे पाउं बैटना ज्यादा अच्छा लगता है, बट उससे ठंड में ठंड चरती है, तो उसका इलाज ये ही है, कि भाई नीचे दरी या रख कुछ भी आप बिछा दो, और अपका वर्कडेस्क भी अब आप ठंड में चाहिए, जैसे मर्जी भी काम करो, ठंडी नहीं लगेगी, पैरों से ठंडी नहीं चड़ेगी, तो ये हूँ, मैं आपको कैसा लगा, नीचे कॉमेंट करके जुरूर बताएगे, इनमेंसे कोई भी अगर अभी तक आप यूज कर रहे हैं, कॉमेंट करके बताएगे, ये सेंटर टेबल पर भी एक मॉश्चराइजर रखती हूँ, जो की हेवी, अच्छा मॉश्चराइजर हो, पैर की स्किन ना, इस तरीके से थे को पपड़ी सी निकलने लग जाती है, ये क्रैक ही होती है मेरी स्किन, बट मेरी स्किन पर पपड़ीया निकलने लग जाती है, तो उसको सॉफ्ट रखने के लिए, मैं यूज करती हूँ, मॉश्चराइजर, जो अच्छे से मॉश्चराइजर करने के बादना, मैं पैन लेती हूँ, और ये मॉश्चराइजर हमेशा मेरे सेंटर टेबल पर ही रहता है, दूरिंग विंटर सोंली, नॉट इन समर्स, विंटर में मैं ये जरूर अपने पास रखती हूँ, और साथ साथ जब मैं मॉश्चराइजर लगा रही होती हूँ थोड़स अपने पैरों को मसाज भी कर लेती हूँ, आपके पैरों में कुछ ऐसे एक्यूप्रेशर पॉइंट होते हैं, जिनको आपको मसाज करना चाहिए, जो ब्लट लो है, आपके पैरों में अच्छे से जाएं, कभी-कभी हमारे साथ ये प्रॉब्लम होती है, कि आपके पैर सोने लग जाते हैं, दीरे-दीरे करके ये प्रॉब्लम आपकी खतम हो जाएगी, अगर आप इस तरीके से करोगए, उसके बाद में सौक्स पैन लेती हूं, जो मैंने बॉष्चराइजर लगाया पैरों पर उससे मेरी स्किन थोड़ी सौफ्ट रहे, ड्राय ना हो, चैमिकल के जमाने में नाच्छ प्रॉड़क्स अर्ड़ बेस्ट प्रॉड़क्स, तरीके की चीज़े आप लोग यूजा शुरू कीजिये, आप लोग यूजा शुरू कीजिए, आपने को भी बचाईए, अपनी फैमिली को भी बचाईए, और जितने अंदर चेमिकल कम जाएगा उतना जादा अच्छा, तो वाइट वाइट चुका है, अब मैं कोकोनट के तेल का यूस कैसे करती हूँ, यह मैं स्किन पर यूस करती हूँ, इसको पिगाल के अंदर मैं असेंशल ओल डाल देती हूँ, of my choice, यहां पर मैं जो असेंशल ओल यूस कर रही हूँ, मैं नीचे description box में दे दूंगी आपको, यह असेंशल ओल यूस करने के यहां पर मैं आपको दिखा रहे हूँ, यहां पर मैं आपको दिखा रहे हूँ, कोई dry patches नहीं है, मैं coconut oil winter में यूस करना शुरू कर लेती हूँ, इससे skin heal भी होनी शुरू हो जाती है, कोई अगर marks होते है, skin पर वह भी कम होना शुरू हो जाते है, winters में तो आप ऐसी skin ढ़क आपके skin में धीमी-धीमी से खुशफू रहेगी, तो आप deo's और in chemical sprays से थोड़ा दूर रहोगे during winters, alternatively आप इस तरही के, body oils भी use करके देख सकते हो, यह मेरे पास orange fragrance का body oil है, completely non sticky है, कोई sticky feeling नहीं देता, इसके ओपर आप full sleeve के कपड़े भी पहन सकते हो, बहुत अच्छे स feeling बिल्कुल चली जाती है, skin में बहुत अच्छे से absorb हो जाती है और आपकी skin बहुत soft हो जाती है, so मैं इस तरही के, body oil पर use करती हूँ, genius winter home hacks में मैं आपके साथ everything, घर से related, और skincare से related, सब कुछ शेर कर रही हूँ, अगर अच्छी लगए, जुरूर चानल को सब्स्राइब कीजे, like कीजे, video को comment करके बताईए, आप इनने से कौन से home hacks अपने winter में, घर में अपनाते हैं, next हमारा winter home hack आता है, जब हम lazy हो जाते हैं, हमारा काम बिल्कुल खतम हो जाता है, and we just want to relax, and उसके लिए sofa is the best thing during winter, मैं यहापे winter में, sofa के hand rest पे एक throw रखना पसंद करती हूँ, चा मैं just in a jiffy काम करना होता है, और इतना time नहीं होता है कि हम fold करें और cushion cover में अंदर डाले, cushion cover को cushion cover की तरह ही रहने देती हूँ, और अपना जो blanket है, जो throw है, वो मैं hand rest पर रख देती हूँ, hand rest पी मेरा गंदा नहीं होता है, साफ रहता है, आप देख रहोगी मैं अपने sofa को बि being a light color sofa, so इसी तरीके से मैं अपने sofa पर relax करती हूँ, TV देखती हूँ, phone scroll करती हूँ, चाय पीती हूँ, और अगर सोना है तो थोड़ी दर सो भी जाती हूँ, regular use वाली चीज़ है, जादा अंदर गुसा के मत रखिये, पैक कर के मत रखिये, उनको बाहर ही रखिये, आपी का time के लिए glass jars लिए, जिनकी bamboo lid है, wooden lid है, airtight है, so I was trying them and I found them good, इनका जो glass है, that is borosilicate, इसका purchase link में, description box में देदूंगी, मैंने एक नमकीन भी रखा है, साथ में काटिया, but मैंने साथ में dry fruits जादा रखे है, because winters is the best time to fill your body with nutrients, with good energy, and वो अपको कैसे मिलती है, जब आप हल्दी काते healthy खाने के लिए dry fruits, dry fruits हम basically summer में जादा नहीं खा पाते हैं, हम winters में ही consume कर सकते हैं, और अपनी body को good health and nutrition प्रोवाइड कर सकते हैं, सरसो का साथ, makki की रोटी, पालक पनीर, इतने ऐसे winter के vegetables, dry fruits and what not, जो हम winters में ही consume कर सकते हैं, best मजा लो और अपने घर को comfortable, warm, cozy बनाओ, so that you can enjoy the winter season to the fullest, to the maximum. सर्वियों में दिन तो बहुत ही easily निकलता है, सूरज की धूप सेखते सेखते, दिन कहा निकलता है, हमें पता ही नी चलता, but जैसे ही शाम होने लगती है, हमारी ठंड बढ़ने लग जाती है, कमरे ठंडे होने लग जाते है, कमरे को वैसे ही cozy गरम रखने के लिए, सबसे प लूप चली जाती है, और उसके बाद पढ़ते आगे कर दो, so that जो बाहर की ठंडी हवा वो अंदर ना आ पाए और आपके जो गरम कमरे है, उनको ठंडा ना कर पाए, वाइड लाइट यूज करने की बजाया, वाउम लाइट येलो लाइट यूज कीजिए, उससे थोड़ अच्छा नहीं है, और आपके लिए भी अच्छा नहीं है, पूरा दिन घर में हीटर चला के रखना, it's not feasible, electricity का बिल भी लंबा चौड़ा आजएक, और inflation rates तो आपको आजकल पता ही है, skyrocket हो चुके है, तो जो अपनी ages old संस्कृती ही है, ना दिया जला के रखने की, एक तो घर में positivity लाती है, दूसरा वो जिस जगह पर आप उसको जला रहे हो, थोड़े उस जगह को warm भी कर देती है, तो उसी का क्यों ना इस्तमाल करें, मिटी का दिया यूस नहीं करना, तो आप इस तरीके के दिया यूस कर सकते हैं, और अगर सेंटे उसको करना है, तो आप इस तेल का दिया जला सकते हैं, मैं यहां सरसो का तेल यूस कर रहे हूं, सरसो के तेल के थोड़े फ्यूम्स निकलते हैं, बट अगर आपको वो भी नहीं चाहिए, तो आप तिल का तेल यूस कीजिए, तिल का तेल मोसली पूजा में यूस होता है, तिल के तेल की जाधा से यह चलेंगी और अगर आपने इनमे असेंशल डाला है आपका कमरा मेहकने वाला है ट्रस्ट मी बहुत खतरनाक तरीके से मेहकने वाला है यह जो बतिया हमने यूज करी है इनका मल्टी यूज आप कर सकते हैं दो से तीन बार ये इसली री यूज हो जाती है यह नहीं है कि आप इनका से वन टाइम यूज कर सकते हैं कॉटन वाली बति मोशली हमारी वन टाइम यूज होती है बट यह वाली री यूज है शेरिंग इस केरिंग हम अपने बच्चों को तो सिखाते हैं बट क्या हम वो एप्लाइ करते हैं ब्रहमास वीडियो में मेरे से बहुत लोगों ने पूचा था कि हम क्लोधिंग किस तरीके से मैनेज करें चलोधिंग तो देखें मैं अपनी सिस्टर के साथ अपने क्लोध्स शफल करती हो हैं मैं यहाँ पर अपनी एक विंटर की जाकेट है, जो मेरे यूस की नहीं है, दो मुझे आती है, बट मैं उसको दो साल से यूस नहीं कर पाई हूँ, एक देट साल हो गया मैंने उसको यूस नहीं किया है, so I asked her कि अगर उसको वो चीज चाहिए और उसको वो यूस करनी है, मैं आप यह पैक करके उसको कोरियर करवा रही हूँ, so आप इस तरीके से अपने कपड़ों को शफल करते हैं, आपके कपड़े भी यूस आ जाएंगे, देखिए फैशन आज कल इतना फास्ट चेंज होता है, कि अगर आप अपना एक कपड़ा रखे रखेंगे, तो वो बहुत जिल्दी out of fashion होगा, इसी तरीके से मैं अपने कपड़ों को शफल करती रहती हूँ, कभी मैं उसके ले ले लेती हूँ, कभी वो मेरे ले लेती है, और इस तरीके से हमारे पास हमेशा in trend, in fashion कपड़े होते हैं, क्यूंकि हम दोनों का size भी same है, दोनों almost same age group के हैं, so इस तरीक से winter में आपके पास भर्मार होगी कपड़ों की, so चलिए, आज का वीडियो इसी के साथ खतम करते हैं, आपको ये 22 smart and genius winter home hacks आपको कैसे लगे, जरूर बताओ, comment करके, चैनल अभी तक subscribe नहीं किया, चैनल जरूर subscribe करो, always remember, you are the powerhouse of your house, और उस power को आपको बढ़करा रखना है, जाए बढ़कर गर्मी हो, सर्दी हो, पारिष ओ, विंटर होलिडे सीजन को बहुत जम के इंजॉय करो विध इस winter home hacks, और अगर आपको ने कल रहे हो, do travel carefully, corona is back, so do travel carefully, अपनो और अपनी आपनी अपनी आपनी का बहुत सारा ध्यान रखो, विशिग आपको होगी आपको अप